हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Australia women's T twenty bash league में, जो कि खेला जाएगा एमएसडब्ल्यू और mrw के बीच में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या होने वाला है, किस खिलाड़ी को आपको लेकर चलना है और किस खिलाड़ी को आपको जीएल में ड्रॉप करना है और किसे अपने team में जीएल में लेना है, क्या होने वाला है पिच रिपोर्ट, कौन से खिलाड़ी अच्छा परफॉर्मेंस करने वाले हैं, कौन से खिलाड़ी को आपको ड्रॉप करना है, सभी रिकॉर्ड हम जानने वाले हैं। पिच रिपोर्ट क्या होगा, आपको किस तरह से team बनाना है और हम यहाँ पर team बनाकर भी देने वाले हैं आपको, जिससे कि आप team अगर बनाएंगे तो बहुत अच्छा आपका team बनने वाला है। हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या रहा है, किसे आपको लेकर चलना है, पिछले मैचों में किस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस कैसा रहा था, सभी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। तो आपको बस क्या करना है कि आपको वीडियो पूरा वॉच करना है, जिससे कि आप एक बेहतर team बना पाएंगे और कोई दूसरा वीडियो आपको देखने का मौका नहीं मिले। तो इस वीडियो में सारी जानकारी आपको मिल जाएगा, जिससे कि आप जीएल में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, अच्छा आप रैंक ला सकते हैं। तो दोस्तों किसी भी तरह का फर्दर अपडेट होता है तो हम आपको टेलीग्राम पर देते हैं, आप हमें टेलीग्राम पर जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाइए और हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए। Final Team आपको टेलीग्राम पे ही प्रोवाइड किया जाता है, तो आप हमें टेलीग्राम पे जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों अब बात करते हैं मैच का, तो मैच जो है एमएसडब्ल्यू और mrw के बीच में खेला जाएगा। दोनों के जो बीच में मैच हुआ है वो बारह मैच हुआ है दोस्तों, बारह मैच खेला गया है और एमएसडब्ल्यू जो है वो यहाँ पर पाँच बार जीती हुई है और mrw जो है वो चार बार जीती हुई है, ठीक है दोस्तों। और दो मैच जो है टाइड हो गया था, दो मैच टाई आपको देखने को मिल जाएगा, दो मैच टाई हो गया है और एक मैच का कोई रिजल्ट नहीं है, एक मैच का कोई रिजल्ट नहीं है, मतलब ये समझ जाइए कि अब बॉन्डेड हो गया, इस मैच का कोई रिजल्ट नहीं लिखना। लेकिन इसके अनुसार अगर हम देखेंगे तो हमें जो निकल के आता है, जो team है वो आपको एमएसडब्ल्यू भारी पड़ने वाला है mrw वुमेन पर। ये आप, आपके लिए बहुत तगड़ा team खेलने वाली है और इसके जो खिलाड़ी होंगे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करने वाली है। ये सभी जानकारी हम आपको इस वीडियो में आपको मिल जाएगा और अच्छे से आप team बनाएंगे। दोस्तों बात करते हैं कहाँ पे मैच खेला जाएगा स्टेडियम में, तो यह मैच खेला जाएगा मेलबर्न में, ठीक है, मेलबर्न स्टेडियम में यह मैच खेला जाएगा। और बात करते हैं एवरेज स्कोर का, तो ये पिच जो है एक सौ उन्नीस रन का एवरेज हमें निकाल कर देता है। इस मैच में आपको एक सौ उन्नीस से लेकर एक सौ तीस तक देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर जो बैट्समैन होते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा फायदा होने वाला है। तो पिच जो है वह बैट्स बैट्समैन के फेवर में जाता है और यहाँ पर बैटिंग फ्रेंडली आपको देखने को मिल जाएगा कि बैटिंग यहाँ पर रन बनाते हैं, जो भी आपको बैट्समैन दिखेंगे वो रन बनाएंगे। अब बात करें दोस्तों स्पिनर का, तो यहाँ पर गुड फॉर स्पिनर है, इस पिच पर स्पिनर चलने वाले हैं। पिछले मैच में मैंने बताया था कि स्पिनर चलने वाले हैं इस पिच पर और स्पिनर जो है अच्छा विकेट निकाले हुए थे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्पिनर के साथ में चलना है, स्पिनर के लिए यहाँ पर काफ़ी मदद मिलने वाला है, लेफ्ट आर्म हो या फिर राइट आर्म हो, दोनों के लिए अच्छा यहाँ पर सहायता मिलने वाला है और विकेट चटकने का ज़्यादा संभावना है। दोस्तों बात करते हैं हम यहाँ पर, देखिए बात करते हैं विकेट कीपर के सेक्शन में, तो हमें देखने को मिल जाता है जी डोली, ठीक है। जी डोली का देखेंगे पॉइंट दो सौ इकतालीस पॉइंट है। यहाँ पर इनका कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, मतलब जितने भी खिलाड़ी आपको देखने को मिल जाएंगे मात्र तेरह मैच खेलकर थर्टी, थर्टी एट परसेंट आपको देखने को मिल जाएगा। ड्रीम टीम है, अठारह पॉइंट का एवरेज स्कोर है। पिछले मैचों में देखेंगे इनका कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा था, दो मैच दो पॉइंट दिए हुए हैं, लेकिन यहाँ पर पिछले मैचों में चौबीस पॉइंट दिए हुए थे, तो इनका कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहता है, कोई कोई मैच में ही इनका परफॉर्मेंस है। एंड फालतून का देखेंगे तो पिछले मैच में हालांकि अच्छा खेले हुए थे, लेकिन इनका सभी मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहता है, तो ऐसे स्थिति में आप इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं। ग्यारह मैच खेली हुई है और अट्ठारह का आपको देखने को मिल जाएगा। ड्रीम टीम है, कोई खास परफॉर्मेंस इनका नहीं रहा है सभी मैचों में आप देखेंगे तो डीटी यहाँ पे बहुत कम सम लगा हुआ है। दोस्तों बात करते हैं फिर आपको लेके चलना किसको है, तो आपको जी डोली को लेकर चलेंगे, बिल्कुल इसके लेकर चलेंगे। हाई सिलेक्शन है, आपको तो एक विकेट कीपर तो लेकर चलना ही पड़ेगा, तो ये खिलाड़ी आपके लिए ठीक होंगे। अगर ज़्यादा पॉइंट पंद्रह बीस पंद्रह बीस पॉइंट भी देंगे तो आपके लिए अच्छा साबित होगा। दोस्तों हम बात करते हैं इस मैच में क्या होता है आपको वुमेंस वाले मैच में, खास करके टी ट्वेंटी में आपको जितने भी ज़्यादा एक्स्ट्रा प्लेयर लेने हैं वो ऑलराउंडर में से लेने हैं। बैट्समैन में से दो प्लेयर लेंगे और बॉलर में से लेंगे। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? क्योंकि जो विकेट कीपर हैं ये सभी खिलाड़ी आपको बैट्समैन में बहुत छम्मे सातवें डाउन पर देखने को मिल जाएंगे, लेकिन जो ऑलराउंडर होते हैं वो पहले बॉलिंग भी करते हैं और बैटिंग भी करते हैं, तो आपको ऑलराउंडर पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। ऑलराउंडर आपके लिए ज़्यादा मोस्ट होने वाले हैं, तो हम खास करके फोकस करेंगे ऑलराउंडर पर, जिससे कि आपका टीम बहुत ही अच्छा बन जाए। तो इसमें आपको क्या करना है, जी डोली के साथ जाना है, इसे अपने टीम में ज़रूर रखेंगे। हालांकि इसको आप इनका परफॉर्मेंस पिछले मैच में नहीं है, लेकिन फिर भी आप इसे लेके चलेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं बैट्समैन में, तो बैट्समैन में देखिए अगर एम लेंगे खेलने का चांस नहीं है, अगर खेलती है तो आप इसके साथ जा सकते हैं, ये बेहतरीन खिलाड़ी है। एच कौर पिछले मैचों में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा था हरप्रीत कौर का, लेकिन ये अच्छा खेलती हैं और इसे कभी भी परफॉर्मेंस इनका अच्छा निकल कर आता है, तो आप इसे अपने टीम में लेकर चलेंगे, जगह दे सकते हैं। आज के मैच में अच्छा कर सकती है। हालांकि ये पिच स्पिनर का है, तो बैट्समैन के साथ ये स्पिनर भी है, आप इसे और लेके चल सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा साबित हो सकती है आज के मैच में, ठीक है। हम यहाँ पे जाने वाले हैं टी बॉमेंट को, इसे आप ड्रॉप करके चल सकते हैं। इनका कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है पिछले मैचों में भी देखेंगे तो ज़्यादा नहीं है, फिफ्टी आपको देखने को मिल जाएगा, सेवेंटी सिक्स, लेकिन आज के मैच में इनका कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहने वाला है, तो आप इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं। आप किसी दूसरे टीम में इसके साथ जा सकते हैं, ये खिलाड़ी आपके लिए दूसरे टीम में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है। देखिए अब बात करते हैं एस डनकी का, तो आप इसे अपने टीम में जरूर लेके चलेंगे। आज के मैच में ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करने वाली है, तो इस खिलाड़ी को आपको लेके चलना पड़ेगा। इनका जो देखेंगे आप सेवेंटी एट है, लेकिन हम यहाँ पर उठाएंगे इसे, वो इसलिए उठाएंगे दोस्तों क्योंकि इसके पिछले मैच में एक सौ दो पॉइंट रहा है और इनको आपको लेके चलना है। सेवेंटी एट परसेंट आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन पंटर के तौर पे भी आपके लिए बहुत अच्छा काम होंगे। आप इसे एज अ कैप्टन के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपके लिए बहुत ही अच्छा होंगे, ठीक है दोस्तों। हम बाद में और भी पंटर उठाएंगे, लेकिन हम बात करते हैं ऑलराउंडर में। तो ऑलराउंडर में जितने भी खिलाड़ी हैं आपको ऑलराउंडर पर फोकस करने पड़ेगा। एच मैथ्यू का देखेंगे तो एच मैथ्यू में पिछले मैचों में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं था, लेकिन हालांकि ये अच्छा खेलती है। आप देखेंगे मात्र सोलह पॉइंट दी हुई है, पिछले मैचों में बिरासी पॉइंट है और यहाँ पर देखेंगे एक सौ चौदह पॉइंट है, मतलब सभी मैच में आपको अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। फिफ्टी थ्री है, तो आज के मैच में आपको इसे लेकर चलना पड़ेगा। ये खिलाड़ी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो इस खिलाड़ी को अपने टीम में जरूर जगह देंगे और इसे लेकर चलेंगे। एच मैथ्यू को नाइन्टी फोर परसेंट सिलेक्शन है, अगर थोड़ा सा भी आप इसे मिस करते हैं और ये बीस से तीस पॉइंट भी दे देंगे तो आप बाहर हो जाएंगे, तो ऐसा आपको काम नहीं करना है, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलेंगे इस खिलाड़ी को, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
अब बात करें दोस्तों ए साउथरलैंड का, तो ग्यारह सौ चालीस पॉइंट लेके बैठी हुई है, मतलब बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाएगा। इस खिलाड़ी को आपको अपने team में लेके चलना ही पड़ेगा इस साउथरलैंड का। इनका पिछले मैचों में सभी परफॉर्मेंस देखेंगे तो बहुत ही अच्छा रहा है। तेरह मैच मतलब हंड्रेड परसेंट डी टी पर मैच में आपको एटी सेवन का यहाँ पे पॉइंट देखने को मिल जाएगा। बॉलिंग और बैटिंग दोनों से आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप देख पाएंगे एक सौ छह पॉइंट है, उनासी पॉइंट है, तीस पॉइंट है, एक सौ सड़सठ पॉइंट है, अकेले एक सौ सड़सठ पॉइंट तक दे दी है दोस्तों। ये खिलाड़ी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हर मैच में देखेंगे आप यहाँ पर तो आपको डीटी देखने को मिल जाएगा, सभी मैच में डीटी है। तो आपको क्या करना है, इसे अपने team में ज़रूर लेके चलना है। ये सब खिलाड़ी बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसे अपने team में ज़रूर लेके चलेंगे। ये सब खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये खिलाड़ी आपकी team में होने चाहिए। आप एज अ कैप्टन के तौर पर भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस खिलाड़ी को बहुत तगड़ा होने वाली है। एक कैप्सी छः सौ पैंसठ पॉइंट देके बैठी हुई है और आज के मैच में भी ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आपको ऑलराउंडर में तो खिलाड़ी को लेकर चलना ही पड़ेगा। तेरह मैच के लिए सिक्सटी नाइन का परसेंट आपको देखने को मिल जाएगा, इक्यावन का एवरेज स्कोर आपको देखने को मिल जाएगा, मतलब पॉइंट का इक्यानवे पॉइंट है पिछले मैच में। उससे पिछले मैच में देखेंगे सत्ताईस है और उससे पिछले मैच में छः है और यहाँ पर उनासी उनचालीस पॉइंट देखने को मिल जाएगा, सैंतालीस पॉइंट देखने को मिल जाएगा, मतलब लगातार आपको परफॉर्मेंस इनका तगड़ा देखने को मिल जाएगा। तो एक कैप्सी को अपने team में जरूर रखिएगा, ये खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, तो इसे अपने team में जरूर जगह दीजिएगा। बात करते हैं जी वेयरहम का, तो ये खिलाड़ी भी बहुत तगड़ा है, पिछले मैच में भी अच्छा परफॉर्मेंस किए थे, सभी मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस कराता है इनका भी, तो आप इसे अपने team में लेकर चल सकते हैं। ये खिलाड़ी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पिछले मैच में देख रहे हैं अठहत्तर पॉइंट देके बैठे हुए हैं और एट्टी फोर का मतलब समझ रहे हैं एट्टी फोर परसेंट ड्रीम टीम, मतलब इनका समझ जाइए तो आपको सिक्सटी थ्री का एवरेज पॉइंट देखने को मिलता है हर मैच में। तेरह मैच में इनका परफॉर्मेंस है, पिछले मैच में अठहत्तर रहा था, बॉलिंग से आपको अंठावन दी थी पॉइंट में, पॉइंट देखेंगे इनका छियालीस है, बॉलिंग से उनतीस है। पर मैच में आपको अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। लगातार मैचों में देखेंगे तो इनका परफॉर्मेंस बहुत ही तगड़ा रहता है, तो ये खिलाड़ी आपके team में होने चाहिए, इसे अपने team में जरूर रखिएगा। तो आपके team में जो होना ही चाहिए, खिलाड़ी अच्छे हैं। केरत के साथ भी आप जा सकते हैं, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। और वैसे आपको आप क्या करना है, बॉलर में चलना है और बॉलर में आपको किसके साथ जाना है वो आपको बता दें। सबसे पहले तो एस डे के साथ जाएंगे, इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा है। सी एस्कोर के साथ भी आप जा सकते हैं, ये खिलाड़ी आपके लिए अच्छा होगा। चलिए अब एक हम चुनते हैं यहाँ पर पंटर खिलाड़ी, जिसे कि आपको अपने team में बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस करके देने वाली है, तो वो हम आपको बता दें एस मोलोनी, ये आपके लिए पंटर के तौर पर साबित होने वाली है आज के मैच में, इसके साथ जा सकते हैं, या फिर जी प्रेस्टोविच के साथ जा सकते हैं, ये भी आपके लिए पंटर साबित हो सकती हैं। ये सब खिलाड़ी को आपको अगर अपने team में लेकर चलते हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा और team आपका बेहतर बन जाएगा। चलिए आप बात करते हैं कि आपको अपने team में कैप्टन के तौर पर किससे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो विकेट कीपर में आप कैप्टन में नहीं चूज़ करेंगे किसी को, क्योंकि इनको बहुत लास्ट में चांस मिलता है खेलने का। बैट्समैन में आप एच कोर के साथ जा सकते हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, ठीक है।
वहीं बात करते हैं ऑलराउंडर में, तो आप ऑलराउंडर में सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है ए साउथरलैंड। इसके साथ आप कैप्टन के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खिलाड़ी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, तो इसे अपने team में आप कैप्टन के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं पे हम बात करते हैं जी वेहरम को, तो इसे आप कैप्टन के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वाइस कैप्टन पर इसको आप वाइस कैप्टन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं और के ग्रेथ को भी आप सी बी सी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। बॉलर में आपके लिए सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट होता है वो एस दे होता है, तो आप इसे अपने team में जगह दे सकते हैं कैप्टन के तौर पर और वाइस कैप्टन के तौर पर भी ये आपके लिए अच्छा इंपॉर्टेंट साबित होंगे। सी एस कोड को भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन का इस्तेमाल पर। चलिए आप बात करते हैं कि team के, तो आपको team किस तरह से बनाना है और किसे कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं टीम वन का, तो टीम वन में हम देखेंगे, टीम वन में हम जो लेके चला है अपने प्लेयर को, खिलाड़ी को, वो विकेट कीपर्स में देखेंगे तो जी डोली है, आपको अपने team में इसे लेके चलना पड़ेगा। ये हम यहाँ पे एक विकेट कीपर लेके चला है। बैटर्स में चार बैटर्स है, ठीक है, चार बैटर्स लेके चले हैं। ऑलराउंडर में चार लेके चले हुए हैं और बॉलर में हम यहाँ पर दो खिलाड़ी लेकर के चले हुए हैं। दोस्तों अब क्या करना है आपको, यहाँ पर आप देखेंगे तो जे डोली को तो आपको अपने team में रखना ही है, तो आप इसे अपने team में ज़रूर रखिएगा। एच कोर को हम यहाँ पर लेके चले हैं, टी बॉमेन को लेकर चले हैं, एस टनकी को, एम बॉन्सर को लेकर चले हुए हैं। ऑलराउंडर में देखेंगे तो एच मैथ्यू है, ए साउथरलैंड है, जी वेरम है, ए कैप्सी है। बॉलर में एस स्कॉट है, जी प्रेस्टिक आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि ये सभी पिछले मैचों में सभी का खिलाड़ी का परफॉर्मेंस अच्छा है, ये आपको एकदम बिल्कुल सेफ खिलाड़ी के साथ जा रहे हैं। दूसरे team में हम पंटर को भी उठाने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कैप्टन में, तो ए साउथरलैंड और जी वेरम है। आप इसके साथ इसमें रोटेट भी कर सकते हैं, रोटेट आप इसके साथ भी जा सकते हैं, ये दोनों के साथ सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं और या फिर एच कोर के साथ भी जा सकते हैं। ये खिलाड़ी भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो आप इसके साथ भी जा सकते हैं। ये खिलाड़ी भी आपके लिए बहुत अच्छा साबित हो सकती है, इसे अपने team में कैप्टन के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। चलिए अब बात करते हैं दूसरे team में आपको किसके लिए किसको लेकर चलना है और कौन से खिलाड़ी को वाइस कैप्टन किसे कैप्टन बना सकते हैं। दोस्तों हम बात करने वाले हैं यहाँ पर जी डोली को तो अपने team में लेकर चलना ही है। यहाँ पर हम मात्र दो बैटर के साथ चले हैं, ऑलराउंडर पाँच ऑलराउंडर के साथ और बॉलर तीन बॉलर के साथ चले हैं। छः पाँच का यहाँ पर हमने कम्बिनेशन बना के चला हुआ है। अब बात करते हैं दोस्तों कि यहाँ पर जी डोली को आपको लेने के चल, चलना ही है। बैटर्स में एच कोर को उठा लेंगे, एच डे को उठा लेंगे। एच कोर पिछले मैच में रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहता, लेकिन ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बॉलिंग अगर भी करती है एक भी तो यहाँ पर स्पिनर का पीछ है, तो आपको यहाँ पर अच्छा पॉइंट देकर देने का चांस बन सकता है, तो इसे अपनी team में जरूर लेके चलेंगे ये खिलाड़ी को। एस डन की ये भी आपके लिए बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट हो सकती है, इसे अपने team में जरूर लेके चलेंगे। ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, आप इसे अपने team में लेके चलेंगे। ऑलराउंडर में देखेंगे तो एच मैथ्यू है, एस साउथरलैंड है, जी वेरहम है, के ग्रेथ है, ए कैप्सी है। दोस्तों यहाँ पर आप किसी एक के साथ भी जा सकते हैं, एच मैथ्यू के साथ जाएं या फिर आप एस साउथरलैंड के साथ, जी वेहर के साथ, के ग्रेथ या ए के सी, ये सभी इंपॉर्टेंट है। आप इसके साथ किसी के साथ भी जा सकते हैं।
यहाँ पर आप कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन के तौर पर ये सभी खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर लगातार इन लोगों का परफॉर्मेंस अच्छा रहता है और यही सब ज़्यादा हाईएस्ट पॉइंट देते हैं, तो इस पर आपका फोकस होना चाहिए। ये सब खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बॉलर में तो हमने यहाँ पे जो बना के रखा है वो एस डे को, इनका भी 900 कुछ पॉइंट आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। ये खिलाड़ी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा। ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये खिलाड़ी आपकी टीम में कैप्टन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर वाइस कैप्टन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें भी आप इस्तेमाल करेंगे ये खिलाड़ी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और शानदार प्रदर्शन करने वाली हैं। तो बॉलर में देखेंगे आप यहाँ पर एस मुली को हमने ये पंटर यहाँ पे उठाया है, कि ग्रेथ भी पंटर के तौर पे हमने यहाँ पर लिया हुआ है। तो ये दोनों खिलाड़ी पंटर पर और तीन खिलाड़ी पेस्ट पंटर के तौर पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपको कम से कम अपने मैच में तीन पंटर लेके चलना है, तीन या चार पंटर आपको लेके चलना है, सेवन या फिर एट, सेवन या एट खिलाड़ी को आपको हाईएस्ट सिलेक्शन वाले को लेके चलना है और फिर तीन या फिर चार खिलाड़ी जो है आपको लोएस्ट सिलेक्शन वाले को लेके चलना है, जिससे कि आपका टीम बहुत ही अच्छा बैलेंस बन जाएगा और अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। आपका टीम आपका अच्छा परफॉर्मेंस करेगा और जीएल में अच्छा प्रॉफिट कर सकते हैं। दोस्तों किसी भी तरह का फर्दर अपडेट होता है वो हम आपको टेलीग्राम पे देते हैं, आप हमें टेलीग्राम पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे हम आपको जीएल का टीम भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि आप बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं और आप अच्छे विन कर सकते हैं। तो आप हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। कुछ प्लेयर अगर चेंज होंगे या फिर किसी भी तरह का अपडेट होगा तो वो भी हम आपको टेलीग्राम पे देंगे, जिससे कि अगर कोई यहाँ पर आपको एम लेंगी खेलने का चांस है उनका एम लेंगी का, तो वो अगर आएगी तो वो भी हमको बता देंगे वहीं पर टेलीग्राम पर। और उससे क्या होगा कि आपको कुछ खिलाड़ी रोटेट करने में ज़्यादा आसानी होगा, वो हम आपको बताएंगे उस समय, जिससे कि आपका टीम बेहतर बन जाएगा। तो जितने भी इंपॉर्टेंट आप पॉइंट होते हैं या फिर इंफॉर्मेशन होते हैं वो सभी हम आपको टेलीग्राम पे देते हैं दोस्तों, तो हमें टेलीग्राम पे जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात करते हैं टीम का दोस्तों, तो आप अपने हिसाब से एक दो खिलाड़ी को चेंज भी कर सकते हैं और आपकी टीम में जो होने चाहिए खिलाड़ी वो आप जा सकते हैं पंटर के तौर पर भी। तो आपको पंटर पे ज़्यादा ध्यान देना है दोस्तों, आप जितना पंटर लेके चलेंगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा। कम से कम चार तो आप पंटर लेके चलेंगे ही चलेंगे। सब हाईएस्ट सिलेक्शन को नहीं लेना है आपको, लोएस्ट सिलेक्शन जो है वो भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, तो इनको आप पे अपने आपका फोकस होना चाहिए खिलाड़ी पर, जो कि हम यहाँ पे देख रहे हैं लेके चले हुए हैं। इसमें सभी हाईएस्ट को लेके चलते हैं और क्या करते हैं लोएस्ट वाले को छोड़ देते हैं, लेकिन लोएस्ट वाले दो तीन खिलाड़ी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। हर मैच में देखेंगे सभी मैचों में तो आपको देखने को मिल जाएगा कि उनका परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ा रहा है। तो आपको ऐसा गलती नहीं करना है, अपनी टीम में लेके चलना है। वो सब खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, तो इसे अपनी टीम में जरूर लेके चलेंगे पंटर को, और टीम आपका लाजवाब बनने वाला है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।